जय हिंद दोस्तों, क्या हाल है। तो ये मेरे पास vivo T3 5G vivo की तरफ से आने वाला एक नया फोन। vivo कंसिडरिंग जिस प्राइस रेंज में ये आने वाला है, ऐसे हार्डवेयर कम देता है। और मैं बताऊंगा इस फोन में क्या कैसे दिया हुआ, vivo के साथ मिलके मैं ये video कोलैबोरेशन में बना रहा हूँ। ठीक है दोस्तों, अनबॉक्स कर लेते हैं। And in my frank opinion, vivo का फोन जो लोग लेना चाहते हैं उनके लिए एक सही ऑप्शन में से हो सकता है, जो लोग इस रेट के आसपास vivo का फोन ढूंढ रहे हैं। और ये मिलेगा फ्लिपकार्ट पर। vivo की सीरीज टी फ्लिपकार्ट पे मिलती है, नहीं तो आपको पता है vivo के फोन ऑफलाइन में मिलते हैं, जिसके चक्कर में उसका जो प्राइसिंग है ऑफलाइन की वजह से और ज्यादा हो जाता है। तो ये रहा हमारे पास बॉक्स, साथ में इसके साथ हमें मिलेगा एक ट्रांसपेरेंट बैक कवर और यहाँ पर type A to type C cable के साथ हमें चार्जर मिलेगा, जो कि एक 44 वोट का Fast charger है। और ये सिम इजेक्टर पिन, फोन को बाहर निकालने से पहले ही देख लेते हैं। यहाँ पे आपको <laughs> यहाँ सिम कैसे लगा हुआ है। एक्चुअली हम लोग फोन पहले ही बाहर निकाल के इनिशियल इंप्रेशन चेक कर लेते हैं क्या दिया हुआ, फिर पैक कर देते ताकि आपको unboxing एक्सपीरियंस मिल सके। और जिसने पैक किया है ना दोस्तों, आज मैं उससे मिलता हूँ video के बाद। खैर मजाक की बात साइड में। यहाँ पे आपको हाइब्रिड सिम स्लॉट मिलेगा, दो सिम या फिर एक सिम एक मेमोरी कार्ड। वैसे मेरे पास eight G B RAM one twenty eight G B वाला स्टोरेज है, ये एट टू फिफ्टी सिक्स में भी आएगा और एट जी बी रैम मिनिमम होगा इसमें, तो ये अच्छी बात है। तो कुछ ऐसा दिखता है vivo T3 5G। इसका जो वेट है 188 ग्राम का है, लाइट वेट है कंसिडरिंग 5000 mAh battery है इसके अंदर, और फोन स्लिम साइड भी फील कराता है। मेरे पास जो कलर है इसका नाम है क्रिस्टल फ्लेक। वैसे एक और कलर आएगा कॉस्मिक ब्लू, और जो मेरे पास है इस पे अगर आप देखेंगे थ्री डी क्रिस्टल पैटर्न शो होता है। इनफैक्ट ये जो आप Camera की तरफ एक रेक्टेंगल शेप देख रहे हैं, ये भी थ्री डी टेक्सचर फॉर्म में है। ऐसा लगता है कि अलग से कोई मॉड्यूल है, बट ऐसा नहीं है, वो डिजाइन है, वो अलग से बाहर नहीं निकला हुआ यहाँ पे। लेकिन जो आपको तीन Camera की रिंग दिख रही है और जो Camera सेंसर वगैरह है वो बाहर निकला हुआ है, तो डिजाइन की वजह से ऐसा दिख रहा है। बाकी मैट फिनिश है, फिंगरप्रिंट के निशान ज्यादा शो नहीं होंगे इस पे, थोड़ा बहुत ही होंगे अगर होंगे तो। बाकी जो फोन का मटेरियल है वो है प्लास्टिक यानी कि पॉलीकार्बोनेट, और इसके अंदर Amoled Display मिलने वाली है। Display की बात करेंगे तो जो सारा कॉम्बिनेशन है, डिजाइन आपको ठीक लगेगा, कंफर्टेबल लगेगा। और जरूरी चीजें जैसे कि यहाँ पर हमें, मैंने सिम लगा के चेक किया तो फोर जी प्लस यानी कि कैरियर एग्रीगेशन शो कर रहा है, एट फाइव जी के बैंड है। वैसे फाइव जी के साथ वी ओ एन आर अभी शो नहीं कर रहा है, ये डॉल्बी एटमॉस नहीं है, लेकिन डुअल स्टीरियो स्पीकर है, लाउडनेस अच्छी है, सेंसर सारे दे रखे हैं, I P fifty four splash resistant भी है। सेम टाइम बात करते हैं फ्रंट यानी कि Display, पंच होल के साथ आता है ये, six point six seven inch full H D plus one twenty hertz AMOLED display है। Display की ब्राइटनेस पहले तो अच्छी है, एटीन हंड्रेड निट्स ये वैसे पीक ब्राइटनेस है, बट नॉर्मल मैं आउटडोर लेके गया था, Display काफी ब्राइट फील कराती है। एच डी आर टेन का सपोर्ट भी मिलेगा, इनफैक्ट नेटफ्लिक्स पे भी शो कर रहा है, वाइड वन एल वन तो मिलेगा ही। इन Display फिंगरप्रिंट स्कैनर है जिसकी स्पीड आप देख सकते हो अच्छी है। आप यूट्यूब पे वैसे four K H D R video playback कर सकते हो। फोर के क्वालिटी पे H D R content sometimes frame skip करता है, समटाइम्स नहीं करता, बट टू के क्वालिटी या फुल एच डी पे प्ले हो जाएगा। बाकी नॉर्मल video स्मूथ प्ले हो रही है, और जो कलर्स वगैरह है जिस प्राइस पे आने वाला है उसके हिसाब से कलर्स, व्यू एंगल वो सब अच्छा दे रखा है, और एमोलेड तो है ही है। हाँ, लेकिन इसके अंदर जो ऑलवेज ऑन Display यानी कि ए ओ डी, वो हमेशा ऑन नहीं होता, थोड़ी देर बाद ये ऑफ हो जाता है। Performance की बात करें तो यहाँ पर Dimensity 7200 processor है, L P D D R four X RAM, U F S 2.2 storage, 7 lakh plus AnTuTu score आता है, थ्रोटल टेस्ट वगैरह में कोई दिक्कत नहीं है। तो काफी सिमिलर है iQOO Z9 के ये फोन, वो अमेज़न पे मिलता है, ये फ्लिपकार्ट पर मिलेगा। बाकी Performance की बात करें, फोन का Performance अच्छा मिलने वाला है। लोन से पहले video शूट हो रही है, मुझे इसका एग्जैक्ट प्राइस नहीं पता, लेकिन इस फोन का प्राइस ट्वेंटी थाउजेंड के आसपास होगा, तो उस हिसाब से Performance अच्छा है। कैजुअल या लाइट गेमिंग भी आप अच्छी कर सकते हो। और ये आता है एंड्रॉइड 14 और फनटच ओएस 14 के साथ। कुछ एक्स्ट्रा एप्लीकेशन हमें दिखे यहाँ पर, जब हमने इसको पहली बार बूट किया तो आपको एक एक करके अनइंस्टॉल करना पड़ेगा। हॉट ऐप, हॉट गेम भी यहाँ पे इनेबल होके आता है, इसे भी आपको इनके वी ऐप स्टोर में जाके डिसेबल करना चाहिए। और पहली बार हमने नोटिस किया होम स्क्रीन पे नीचे स्वाइप करने पे कंट्रोल सेंटर नहीं आ रहा था, तो हमें होम स्क्रीन सेटिंग में जाके इसको सर्च ऑप्शन से हटा के नोटिफिकेशन सेंटर को इनेबल करना पड़ता है। तो आप सजेशन से भी बच जाएंगे और ये जो यूजफुल है वो आपके काम आएगा। रस्ट फनटच ओएस 14 के साथ आपको यहाँ पर जो कॉल रिकॉर्डिंग वगैरह अगर आप करते हैं, इनके खुद का डायलर का ऑप्शन भी मिल जाता है, तो आप कर सकते हैं बिना अनाउंसमेंट के। साइड बार का ऑप्शन आ चुका है, स्प्लिट स्क्रीन वगैरह पहले से ज्यादा प्रैक्टिकल हो चुकी है। और अगर आप बात करते हैं इसके Camera डिपार्टमेंट की, तो 50 मेगापिक्सल मेन Camera है, सोनी I M X eight eight two sensor के साथ ओ I S का ऑप्शन मिलता है, लेकिन अल्ट्रा वाइड एंगल Camera यहाँ पे नहीं है। और आपको दो कैमरे जो दिख रहे हैं, एक दो मेगापिक्सल बोके Camera है और एक फ्लिकर सेंसर है ऑन पेपर, जो कि बेसिकली लाइट फ्लिकर वगैरह जो होती है उसको थोड़ा कम करता है। बाकी फोटोज क्वालिटी की बात करें तो मैंने कुछ अलग अलग ढेर सारी फोटोज क्लिक करी अलग अलग कंडीशन की। आपको पोर्ट्रेट मोड अट्रैक्टिव लगेगा, वन एक्स के साथ डिजिटली टू एक्स का ऑप्शन भी मिल जाता है। और जो नाइट लाइट मैंने देखा, जैसे कि जो टेक्स्ट है लो लाइट में लाइट्स है उनको अच्छा बैलेंस करता है। डिटेल्स वगैरह अच्छी है, थोड़ा बूस्टेड है। एक रेड टोन डे लाइट वगैरह की फोटोज में स्किन पे नोटिस होता है, वो मैंने यहाँ पे फील किया कुछ फोटोज में। बाकी जो फोटोज आती है डिसेंट फोटोज आ जाती है, यहाँ पे आप देख सकते हो अलग अलग जो सेल्फी फोटोज आती है, vivo का सेल्फी है, फोटोज ठीक लगेंगी। फोर के थर्टी एफ पी एस तक आप मेन Camera से video शूट कर सकते हैं, वहाँ पे भी आपको ई I S का ऑप्शन मिल जाएगा अलग से।
सेल्फी में आपको 1080p video quality मिल जाती है, इस लाइट कंडीशन में कुछ ऐसी video है। और अगर यहाँ से मैं बाहर चलूँ नॉर्मल लाइट कंडीशन में कुछ ऐसी video क्वालिटी मिलती है, ऑडियो का भी अंदाजा आपको लग जाएगा। और अभी मैं बात करते करते एकदम बाहर आ गया हूँ और ये धूप में हूँ मैं, तो कुछ ऐसी video क्वालिटी मिलने वाली है आपको।
तो ये सारा कुछ मिलता है इस vivo T3 में। ओवरऑल वही है, जो लोग vivo का फ़ोन लेना चाहते हैं और भाई जिनमें हार्डवेयर वगैरह कई बार इतना स्ट्रॉन्ग नहीं मिलता था, तो यहाँ पे hardware, AMOLED display, 5000 mAh battery, ultra wide angle camera missing है, बट जो मेन Camera के रिजल्ट आ रहे हैं वो सारा मिला के एक बैलेंस पैकेज उनको मिल सकता है। बाकी आप अपना opinion as usual comment section में करिए, मैं पढ़ूंगा उसे। मिलते हैं अगली video में, लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए।